इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Etonow 120 Tablet दर्द निवारक दवा है। इसका उपयोग गठिया और गठिया के विभिन्न रूपों से जुड़े जोड़ों के मध्यम दर्द और सूजन से राहत के लिए किया जाता है। यह प्रभावी रूप से दर्द, लालिमा और सूजन को कम करता है। Etonow 120 Tablet को आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार खुराक और अवधि में लिया जाना चाहिए। Etonow 120 Tablet भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। फ्लू जैसे लक्षण, अपच, पेट दर्द और दस्त कुछ ऐसे दुष्प्रभाव हैं जो इस दवा के साथ देखे जा सकते हैं। इससे चक्कर आना और थकान हो सकती है। जब तक आप यह नहीं जानते कि यह आपको कैसे प्रभावित करता है, तब तक आपको गाड़ी नहीं चलानी चाहिए या ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहिए जिसमें एकाग्रता की आवश्यकता हो। गर्भावस्था के दौरान इसे लेना संभावित रूप से असुरक्षित है। अपने चिकित्सक को सूचित करें यदि आपके पास पेट के अल्सर, हृदय रोग, उच्च रक्तचाप और यकृत या गुर्दे की बीमारी का इतिहास है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।